हेलो एब्रिवन मैं सीमा शर्मा, ग्लो टन से, आज मैं दिखाने वाली हूँ कि मैंने अच बड़ी चट में क्या क्या किया, रात को तो मैंने रसियाओ रोटी खा ली थी, और इसके बाद सहे हैं परिशाद बनाने की तैयारी कर रही हूँ, सुबर मॉर्निंग में ही हैं मैंने अपना धोकर सारे बरतन बरतन साफ करके और यह पूजा वाला बरतन है सारे और देखी यहां मैं ठेक हुआ बनाने जा रही हूँ आटा ले लिया था मैंने और उसमें मोमन डाल लिया यानि गी को गरम करके थोड़ा डाल दिया और इसके एक गुड़ है इस पतीले में थोड़ा गूड़ गरम किया था गुड़ में थोड़ा सा पानी डाल कि इसको बॉयल कर लेते हैं और ले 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 लिया बना ले लेते हैं में काफी डिजाइन बने हुए हैं तो इस तरीके से उस पर डिजाइन आ जाता है नीचे लोया चकले पर रखके और लकड़ी से दबा देते हैं तो जो डिजाइन उस पर निकला हुआ होता है वो उस पर आ जाता है एक तरीके से तो ऐसे बना सकते हैं और दूसरे तरीके से गी डाला था, गी यह तिकवा बना रही हूँ अर्ग देने वाला ठिकवा हम घी में भनाते हैं .. और । Next हम मायदे का जिए बना है मायदे मयां इकफाई त। मेरेका मैं ढाल रही को यह मोमन में तो यानि मैंक को अठाई है और है मैदे में तोट न घुद्ट सिस्टर है वो बना रही है ठीक हुआ तब तक यहां पर मैं कास्टा का जो डो है वो तयार करें हूँ मोमन डालने के बाद बहुत ही बहुत देर तक इसको मिलाते हैं ताकि जो भी घी डाले वो या रिफाइन डालो वो अच्छे से मिक्स हो जाए और इसमें मैं यह चीनी डाल पता चल जाता है जब बनाते हैं तो कितना हमें चीनी डालना है तो कुछ इस तरीके से दो से तीन से चार कटोरी मैंने इसमें चीनी डाल ली है और चीनी डालने के बाद भी कुछ इस तरीके से मिलाया जाता है बहुत देर तक ताकि इसमें जो चीनी है मिल जाया और फिर इ पानि भी हम उसी जगह रख लेते हैं जब हम परशाद बनाते हैं तो अलग से पानि लाकि रख लेते हैं *** और इसके भाद से यह पर मैंने लोग ही बना ली बहुत बड़ी लोग है और ऑसको इस तरीके से बेल कर यह अब मैं बर्फी की तरह इसको काट लूँगी लकडी वाला मेरे पास डिजाइन नहीं है साचा नहीं है उठेकुआ बनाने के लिए किसी से ले के आए थे पडोसी से फिर उनको भी दे दिया क्योंकि उनको भी परसाथ तैयार करना था इसलिए वो ले गए और यहां पर मैं यह चम तो कुछ मैंने खास्टा ऐसे भी बनाए थे और कुछ वैसे गोल गोल भी बनाए थे तो यह देखे तिहां पर रिपायन गरम हो गया है घी गरम हो चुका है और उसी में हम यह डाल देते हैं बहुत ही अच्छे लगते हैं खास्टा मिंस खस-खस बनता है यह और बिस्कित क तरह लगता है आप चाहें तो ऐसे भी बना कर खा सकते हैं इसको बहुत असान है बनाना और बचे बहुत पसंद करते हैं तो इसलिए तो चलो छट में तो बनता ही है आप नॉर्मल भी इसको बना सकते हैं यह कुछ लाल हो जाए हलका हलका तो इसको ऐसे छान लेना है यहां मेरी सिस्टर है यहाँ मैं हट चुक ह Müd्यू भूडवD by petering को उसे मैं contingent गॉट्णों में zich कुछे सिस्टरह नहीं बना की नहीं है आपने चीए ने आपप पार न सब्सक्राइब लियोगी से लिये डाल दिये दोनों सुपली में और यहां पर बाउल में है वो अचछत मैंने तयार किया है उसमें चना है और एक साठी के चावल होते हैं वो भी उसमें मिक्स कर दिया है और यहाँ पर देखिए यहाँ पर मैंने पूरा तयारी कर ली है शाम की जाने वाली यहाँ टोकरी है उसको भी सजा दिया है अब यह मेरी पूरी तयारी हो चुकी है साम के लिए अपने रूम में आके मै मैंने मेकप भी कर लिया मैं कुछ इस तरीके से लग रही थी आपको कैसी लग रही हूं जरूर कमेंट करना और अब हम जा रहे हैं शाम को तीन साड़ी तीन बजे से हम लोग भर से निकल गए थे और में यह साथ में यह मेरी पडोसन है इनी के साथ में कर रही हूं यहां पर मैं गुडगाओं घाट में जा रही हूं आप देख सकते हैं यह गुडगाओं का जो घाट है बहुत ही बढ़ा है और यहां पर बहुत ही भीड थी इतनी भीड होती है कि जल्दी जगा नहीं मिलती है और जो पानी में खड़े होते हैं आप देख रहोंगे कुछ लेडिस पानी में भी खड़ी हैं तो वो जड़भंगा साइट के जो होते हैं लोग वो लोग इसमें डूपकी भी लगा कर जब से जाते हैं घाट पर तब से उसमें जाके डूपकी लगा कर और उसी में खड़े रहते हैं जब तक सूरज भगवान डूपते नहीं है तब तक वो ल इहां पर अब धिक्षणारा होगा यहां पर धीय जला रही हूं各 की ग्हाटी ऊनदर और में तेय बाद नडर रहे। उपर से क्योंकि मेरी डलिया जो है वो उपर रखी हुई है और मैं नीचे घाट में आई हूँ दिये वगरा जलाने के लिए पोजा करने के लिए आप देख सकते हैं भीड बढ़ती ही जा रही है और जितनी ही शाम होती जाएगी उतनी ही भीड बढ़ती जाएगी कम से कम यह आठ से नो हजार तक लोग होंगे इतना क्राउड था इतनी भीड थी आप यकीन ही मानोगे घाट पर तो वहाँ पर जहां मैं खड़ी हूँ वहाँ पर बहुत ही कीचड है वहाँ बैठने की भी जगा नहीं थी वो तो कैसे मुश्किल से मैंने वहाँ दिये जलाए है और एक और इसके बगल में ग्राउंड है उसमें जूले लगे वे थे बहुत ही अच्छा मेला लगवा था बच्चों के लिए जूले वगएरा और जो भी बच्चों की चीज़े होती हैं खिलोने वगएरा सब बिक रहे थे तो यह यकीन मानिए यहां पर एक भारी मेला पर मैं अर्ग देने की तैयारी कर रही हूं मेरे साथ यह गई थी लेडिस इनसे मैं अपनी मांग भरवा रही हूं मैं अपना सिनोरा लेके गई थी सिनोरा में जब साधी होती है तो जो सिनोरा हमारा चड़ता है उसी में से यह शुन्दूर लगाया जाता है उनसे मैं अप फोटो हैं और मैं एक बार नीचे पानी में डूबो कर और फिर उसके बाद से सूरज भगवान को परणाम करते हुए अर्ग देते हैं और चारुतरब थोड़ा घूम कर फिर देते हैं ऐसा पांच बार करते हैं पांच बार करने के बाद इस तरीके से मैंने अर्ग दे लिया और यह मेरे हस्बन है, यहाँ मेरा बड़ा बेटा है मेरे पीछे, चोटा बेटा हम लोग आ रहे हैं घाट से घर पर, साड़े पांच बजे हम लोग घाट से आ गए थे और उसके बाद से फिर बारिश भी काफी होने लगी थी, तो यहाँ पर पिछले साल भी चट में हुई है, यह संडे की सुबा है, और सुबा हम चार बजे घाट पर आ गए थे, सुबा चार बजे इतनी भीड है, आप देख सकते हैं, बहुत भीड है, मतब शाम को आठ से नो हजार तक लोग थे, बट सुबा आप कह सकते हैं, दस से ग्यारा यानि बारा हजार तक भी जला रही हूँ, और अरंज कलर की साड़ी में मैं ही हूँ, दिये जला रही हूँ, टोकरी मेरी उपर रखी हुई है, और दिये जलाने के बाद से यहाँ पर देखिए, चारो तरफ पूरे घाट पर दिये जल रहे हैं, काफी अच्छा लग रहा है, बहुत सुन्दर लग र अर अभी अन्धेरा ही है, चार वजे तो आप जानते ही है, कितना अंधेरा होता है, साड़े चार हो चुके है, और यहाँ पर मैं और मेरे साथ में जो पडोसन वो έχει दिये जला रही है, और कुछ और पानी में जाकर खड़ी हो गई है, इसी समय से, और फिर मैं दिये जलां कर आके अपने टोकरी के पास हाथ में आचल में नारियल, पानकपत्ता, कसैली और ये औरन लेकर के बैठ गए हैं और ये मेरी सिस्टर है ये ग्रीन साडी में और वो फोटो कीच रही थी अब ये अर्ग देने का टाइम हो गया है और ये मेरी मांग भर रही है मांग हम नाक से लेके मांग तक पूरी सिंदूर करते हैं और यहां पर बारिस स्टार्ट हो गई है आप देख सकते हैं काफी बारिस होने लगी बारिस में ही मैंने अर्ग दिया है और यहां पर मैं घूम रही हूँ यहां मेरे हजबन यह वाइट शर्ट वाले मेरे हजबन है वो अर्ग दिला रहे हैं और मेरी बेड़े बेटे मेरे हस्बेंड और मेरी चोटे बेटे इन्होंने मेरे को अर्ग दिलवाया था दूद से अर्ग देते हैं सुपली लेके पांच बार घूमते हैं सूरज भगवान को नमस्कार करते हैं तो इस तरीके से मैंने अर्ग दिया स तब तक बारिश होई रही है और ठंड भी लगनी स्टार्ट हो गई थी तो काफी अच्छा मेला रहा और हमारी छट पूजा काफी अच्छी रही चले मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक